और राची में लॉकडाउन के बाद जरुत मंदों के मदद के लिए काफी लोग सामने आ रहे हैं बिक बाजार के पास लोगों को खाना खिलाने के लिए लंगर की विवस्ता की गई जाजरलिया समवदातांकुर ने हम बिक बाजार के पास है और यहां पर लोगों द्वारा खाना वित्रण किया जा रहा है पुलिस प्रसासन के लोग हैं जो 24 सो गंटा डटे वें हैं ऐसे में बात करें तो यह नेक कार किया जा रहा है आप देख सकते हैं जिस तरीके से लगातार जिस तरीके से लॉकडाउन की स्तिती बनी वी है पुलिस प्रसासन जो है 24 घंटे ड्यूटी में हैं ऐसे में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर जो है पुलिस प्रसासन द्वारा ड्यूटी के दोरान वो खाना खा रहे है कहीं न कहीं लोग आगे आ रहे हैं कहीं न कहीं लोग जो है लगतार जो है सर आप लोगडाउन के पहले दिन से यहां पर जो है कारे कर रहे हैं लोगों को खाना दे रहे हैं क्या कुछ है कैसे करते हैं यह बताएं यह तो हमारे साथ में बहुत सारे लोग सहियोग के लिए जुड़ेवें है एक पहल है और हमारे मोदी जी और हमारे हिमन सुरेन जी ये दोनों हमारे पच्पहीं आखिर उन्होंने सोचा है लॉक्डाउन करना कोई हमारे ही लिए सोचा गया क्योंकि एतनी बड़ी महामारी यहां पर आई है और इसका अगर हम लोग मिल जूल कही हम लोग को लड़ना उस से तो लॉक्डाउन को देखते वे में क्या है कि काफी लोग गरीब हैं जो काफी लोग बाहर से लोग आके जो फसे वे हैं यहां पर लोग रहे तो हर कुछ तो हमारे अगर हमारे मुख मंतरी या परधान मंतरी पर छोड़ दे तो यह तो हम अपनी जिमवारी से हटने की बात है तो हम भी एक इस देश के एक नागरिक है और यहां के जो लोग भी फसे वो भी हमारी नागरिक है और यह हमारे कर्तव बनता है कि हर एक दूसरा का सहयोग करना चाहिए और इसी सहयोग के लिए हम लोग यहां पे लंगर की सेवा लगाये हैं, जो लोग आये हैं, जो लोग आते हैं, उनको अच्छी तरह हम लोग भोजन की विवस्था करते हैं और उनको कोशिस करते हैं कि दिक्कत ना हो। जिसको देखते हुए हम लोग चाय की सेवा संध्या में रखते हैं, तो बस लोग काफी गरीब हैं, काफी लोग समर्थ हैं, तो उसको देखते हुए हम लोग जितना परियास हो रहा है कर रहे हैं। इसे होगे हैं मन के साथ अंकर सुना नीजलन भारत राची। झाल जिसको देखते हुए हैं। झाल झाल